अगर आप मुझे पहली बात देख रहे हैं और वो सब्सक्राइब बटन इस वीडियो के इत्म नीचे है और मेरी वीडियो को लाइक कीजे और अपने फ्रेंच और पैमिली के साथ शेर कीजे तो इस वीडियो में मैं रिव्यू करने वारी हूँ इंदुले का ब्रिंगा ओल तो अगर आप मेरे वीडियो जाना चाते हैं तो देखते रहे हैं और इस वीडियो को ज़रूर शेर कीजे आपने इस ओयल की काफी सारी एडवर्टाइजमेंट देखी होगी तीवी पल और यूट्यूब पर आपने रिव्यूज पढ़े देखे होंगे और आपने गूगल पर रिव्यूज पढ़े होंगे तो ये ओयल क्लेम करता है कि आपके बालों का जढ़ना कम करेगा और मैंने इसे एक महिने करे यूज किया और ये सच में काफी अच्छा है और सच में आपके बालों का जढ़ना कम करता है तो आपको इसे हफते में तीन बाल यूज करना है और ये बॉटर एक महिने करे काफी है मैंने इसे एक महिने करे यूज किया है आपको बस नहाने से 2-3 गंटे पहले इस ओल को लगाके मसाज करना है और फिर रख देना है फिर आप अपने बाल दो दें तो ये 50 ml का पैकेट है और ये 234 रुपीज में आता है और इसे लगाना काफी सिंपल है आपको अपने हाथ भी खराब करने की ज़र ने है आपको बस ये कोम उपर दिया हुआ है आपको बस अपने स्कैल्प के गुमाते जाना है और इससे ओल डिलेट लिए आपके स्कैल्प पे लग जाएगा इवन भी हर जगा पे इससे यूज करना इजी है बट अगर आप इस अपने मिडिल like mid part of the hair और end part of the hair पे लगाना है तो ये इतना easy नहीं है फिर इसके लिए आपको इसमें सेते निकालना पड़ेगा फिर अपने बालों पे लगाना पड़ेगा जिससे हम करते हाई हैं बस scalp पे अच्छे से लगेगा इस comb की यही कास्यत है जो नॉर्मल ही हम लगाते पाइं इतना धान नहीं दे पाते तो अब मैं बात करते हूं इसके pros and cons की तो पहला pro is ये ये comb काफी अच्छे से हम इसे use कर सकते हैं या अगर आपकी bottle खाली हो जाती है तो आप इसमें अपना कोई भी oil या अपना favorite oil और इसमें डाल के आप इसे अच्छे से use कर सकते हैं दूसरा ये search में आपका hair fall कम करता है तीसरा इसे आपके scalp और roots तक बहुत अच्छे से oil पहुचेगा और जिससे आपके बालों को मजबूती मिलेगी और आपके बार भी बढ़ना शुरू हो जाएंगे अब आते हैं कॉंस पे तो पहला कॉंस इसकी packaging के हिसाब से ये थोड़ा बहुत मैसी हो सकता है अगर आप इसे खोलेंगे तो यहां पे पूरा जो oil रहेगा वो बाहर आजाएगा और ये bottle बहुत मैसी हो जाएगी तो इसकी packaging काफी okay है इसकी smell भी okay ही है इतनी कोई strong smell नहीं है और ना ही कोई ayurvedic type smell है इसमें अगर sensitive nose नहीं है आपका तो आप इसे आराम से यूज़ कर सकते हैं तो third con ये काफी thick है अगर आप इसे लगा के एक दो घंटे बाद wash करते हैं तो आपको जैसे आप normally shampoo करते हैं आपको उससे two times जादा करना पड़ेगा विकाज इतनी जल्दी नहीं निकलता और अगर आप इसके साथ इंदुले का ब्रिंगा शैंपू यूज़ करते हैं और मैं उस शैंपू के लिए बता दूं कि उस शैंपू वह शैंपू है काफी अच्छा बट उसकी smell बहुत strong है बहुत ज्यादा strong आयोवेडिक smell है उसमें तो अगर आप ऐसे टाइप के लोग हैं जिने इतनी आपको और यूज़ कर सकते हैं मैं यूजरी डव यूज़ करती हूँ और इसमें क्या-क्या आयोवेड इंडीग्रेंस यूज़ हूए हैं उसकी सारी लिस्ट आपको इस पैकेज के इदर मिल जाएगी इस पैकेज़ पे मिल जाएगी पैकेजिंग और इन सबको अगर हम साइड रखें सिर्व अपने बालों के जड़ने पे फोकस करें तो ये काफी अच्छा है काफी अच्छे से हमारे बालों पे काम करता है और हमारे बालों को जड़ने से कम करता है अगर आपने जड़तों वालों से परिशान है तो इसे जरूर यूज़ कीज़े और अगर आपने यूज़ किया है तो अपने व्यूज कमेंट सेक्शन में मुझे बताए और अगर आपने मेरा रिव्यू दिखके इसे यूज़ किया है तो भी इस वीडियो के कमेंट सेक्शन मेरे चानल को and thank you for watching this video ने आप से फिर मेरती हूँ तब तक बाई